Hello and welcome to BrijBala Education YouTube channel. आज के इस एजुकेशन लेक्चर में बच्चों हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास नाइन के एसएसटी के geography chapter natural vegetation and wildlife को। स्टूडेंट्स, इस चैप्टर को हम इसी वीडियो में, एक ही वीडियो में कंप्लीटली डिस्कस कर देंगे। तो अगर आप इस चैप्टर को अच्छे से समझना चाहते हैं तो आप इस वीडियो में हमारे साथ बने रहिए। तो चलिए करते हैं शुरू। क्या आपने अपने आसपास अलग-अलग तरह के ट्रीज, बुशेस, ग्रासेस, बर्ड्स या आपके आसपास जो पार्क्स हैं उनको ऑब्जर्व किया है? क्या आपके आसपास जो ट्रीज वगैरह पाए जाते हैं वो एक दूसरे से मिलते जुलते हैं या फिर उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा वेरिएशंस पाई जाती हैं? इंडिया एक बहुत बड़ा कंट्री है। इंडिया में बहुत अलग-अलग तरह के बायोफॉर्म्स, बायोफॉर्म्स का मतलब इंडिया में अलग-अलग तरह के plants, animals, wildlife, forest ये सब मिलते हैं। पूरे कंट्री के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग तरह की चीज़ें पाई जाती हैं। आगे आता है हमारा जो कंट्री इंडिया है वो दुनिया की 12 मेगा डाइवर्सिटी कंट्रीज में से एक है। यानी दुनिया की 12 ऐसी कंट्रीज, जो दुनिया की कुछ ऐसी कंट्रीज हैं जहां पे बायोडाइवर्सिटी यानी प्लांट्स, एनिमल्स, Wildlife अलग-अलग तरह की मिलती है, उनमें से एक इंडिया भी है। इंडिया में 47,000 तरह के प्लांट्स मिलते हैं, प्लांट स्पीसीज मिलती हैं। इंडिया का टेंथ प्लेस है पूरी दुनिया में और एशिया में फोर्थ प्लेस है प्लांट डाइवर्सिटी के मामले में। इंडिया में 15,000 तरह के फ्लावरिंग प्लांट्स मिलते हैं जो दुनिया का total 6% flowering plants India में पाया जाता है। इसके अलावा इंडिया में बहुत सारे अलग-अलग तरह के नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स जैसे कि फर्न्स, एल्गी और फंगी भी पाई जाती है। इंडिया में 90,000 तरह के एनिमल स्पीसीज पाए जाते हैं। इसके अलावा इंडिया में बहुत सी फिशेज भी पाई जाती हैं, कुछ फ्रेश वाटर फिशेज और कुछ marine water fishes. Fresh water fishes यानी जो ताज़े पानी में, फ्रेश वाटर में पाई जाती है, और मरीन वाटर का मतलब होता है जो सॉल्टी वाटर में, सलीन, सलाइन वाटर में, खारे पानी में जो मिलती हैं वो फिशेज भी इंडिया में काफ़ी वेराइटी में पाई जाती हैं। इंडिया की अब बात करते हैं NATURAL VEGETATION किसे कहा जाता है। जो प्लांट्स अपने आप उगते हैं, नेचुरली उगते हैं बिना किसी ह्यूमन हेल्प के, और जिनको ह्यूमंस ने बहुत लंबे टाइम तक अनडिस्टर्ब्ड छोड़ रखा है, उसको हम क्या बोलते हैं, NATURAL VEGETATION या फिर वर्जिन VEGETATION कहते हैं। जो हम क्रॉप्स उगाते हैं अपने खेतों में, फ्रूट्स उगाते हैं, ऑर्चर्ड्स उगाते हैं, ये भी वेजिटेशन तो हैं लेकिन ये NATURAL VEGETATION नहीं है क्योंकि ये ह्यूमन हेल्प की वजह से उगाए गए हैं। आगे आता है वर्जिन VEGETATION, जो कि इंडिया में प्योरली एंडेमिक है, इंडिया में पाई जाती है, इंडिजिनस है इंडिया में, but those which have come from outside are called exotic. जो इंडिया में अपने आप उगी है वो इंडिजिनस स्पीसीज होती हैं, और जो बाहर से लाके इंडिया में उगाई गई हैं उनको एक्सोटिक प्लांट्स कहा जाता है। आगे आता है किसी भी एरिया में पाए जाने वाले प्लांट्स को क्या कहा जाता है? Flora. Flora means plants of a particular area of a particular period, और फोना कहा जाता है एक पर्टिकुलर एरिया में पाए जाने वाले एनिमल्स को। ठीक है, अब इंडिया में फ्लोरा और फोना, प्लांट्स और एनिमल्स बहुत ज़्यादा अलग-अलग तरह के मिलते हैं। क्यों मिलते हैं? उसके रीजंस। उसके रीजंस में सबसे पहला है इंडिया की डाइवर्स रिलीफ। इंडिया में जो ज़मीन है वो अलग-अलग तरह की है, कहीं पे फॉरेस्ट हैं, कहीं पे कोल्ड डेजर्ट्स हैं, ठीक है, कहीं पे डेजर्ट्स हैं, कहीं पे प्लेट्यूज हैं, कहीं पे माउंटेन्स हैं, कहीं पे प्लेन एरियाज हैं, कहीं पे कोस्टल एरियाज हैं। तो इंडिया में जो रिलीफ है वो अलग-अलग है, तो ये सपोर्ट करती है अलग-अलग तरह के प्लांट्स और एनिमल्स को। देखिए, जो ज़मीन का टाइप होता है वो NATURAL VEGETATION को डायरेक्टली इफेक्ट करता है। माउंटेन्स में, प्लेट्यूज में, प्लेन एरियाज में, ड्राई और वेट एरियाज में अलग-अलग तरह के प्लांट्स ही उगेंगे, अलग-अलग तरह के एनिमल्स ही पाए जाएंगे। जो लैंड का नेचर होता है वो वहाँ पाई जाने वाली वेजिटेशन को भी इफेक्ट करता है। अगर कहीं पे सॉइल फर्टाइल है तो वहाँ पे अक्सर एग्रीकल्चर ज़्यादा होता है, जबकि माउंटेन्स में और डेजर्ट्स में एग्रीकल्चर उतना ज़्यादा नहीं मिलता। जहाँ पे अनड्यूलेटिंग और रफ टेरेंस है, यानी जहाँ पे उबड़ खाबड़ ज़मीन है, पथरीली ज़मीन है, वहाँ पे ग्रासलैंड्स और वुडलैंड्स ज़्यादा पाई जाती हैं और वहाँ पे काफ़ी अलग-अलग तरह के Wildlife यानी एनिमल्स वगैरह भी मिल जाते हैं। बात करते हैं रिलीफ में ही टॉपिक है सॉइल की। सॉइल्स जो होते हैं वो अलग-अलग एरियाज में अलग-अलग तरह की सॉइल्स पाई जाती है। अलग-अलग तरह की सॉइल्स अलग-अलग तरह की वेजिटेशन यानी प्लांट्स को सपोर्ट करते हैं। जो सैंडी सॉइल्स होती हैं जो डेजर्ट्स में पाई जाती हैं, वहाँ पे कैक्टस और कांटेदार झाड़ियाँ, थोर्नी बुशेस ज़्यादा मिलती हैं। जबकि जहाँ पे बारिशें ज़्यादा होती हैं, जहाँ की मिट्टी मार्श यानी दलदली होती है, डेल्टा के आसपास की जो सॉइल्स होती है वहाँ पे मैंग्रोव्स और डेल्टाइक वेजिटेशन, डेल्टा में पाई जाने वाली वेजिटेशन वहाँ पे उगती है। जहाँ हिल स्लोप्स होती हैं, जो पहाड़ की चोटियां होती हैं, जो पहाड़ की ढलानें होती हैं, वहाँ पे कोनिकल ट्रीज, कोन शेप के, इस शेप के, इस शेप के जो ट्रीज हैं वो वहाँ पे पाए जाते हैं। आगे आता है क्लाइमेट की बात। इंडिया में अलग-अलग तरह के प्लांट्स और एनिमल्स पाए जाने वाले फैक्टर्स में से एक क्लाइमेट भी आता है। क्लाइमेट में सबसे पहले बात करते हैं टेम्परेचर की। वेजिटेशन का कैरेक्टर और एक्सटेंट, यानी कैसी वेजिटेशन बनेगी और कितनी फैली हुई होगी, ये उस जगह के टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है। ह्यूमिडिटी के ऊपर भी डिपेंड करता है, प्रेसिपिटेशन के ऊपर भी और सोइल के ऊपर भी डिपेंड करता है। प्रेसिपिटेशन का मतलब रेनफॉल, स्नोफॉल कैसी हो रही है यहाँ पे, इनको मिला के हम प्रेसिपिटेशन बोलते हैं। तो इन सब चीज़ों के ऊपर भी वहाँ का वेजिटेशन कवर, एनिमल्स, प्लांट्स वगैरह पाए जाते हैं। हिमालयाज़ की जो स्लोप्स होती हैं और जो हिल्स होती हैं हिमालयाज़ की, ठीक है, 915 मीटर से ऊपर का जो एरियाज एरियाज होते हैं वहाँ पे टेम्परेचर काफ़ी कम होता है, इसीलिए वहाँ पे वेजिटेशन अलग तरह की पाई जाती है और वहाँ की जो वेजिटेशन की ग्रोथ होती है वहाँ पे वो भी उसी एरिया के अकॉर्डिंग ही होती है। ठीक है, अगर हम वेजिटेशन की टाइप की बात करें तो ट्रॉपिकल एरियाज़ में अलग तरह की, सब ट्रॉपिकल एरियाज़ में अलग तरह की, एल्पाइन एरियाज़ में अलग तरह की वेजिटेशन पाई जाती है। यहाँ दे रखा है इसने वेजिटेशन जोन्स, वहाँ पे एवरेज टेम्परेचर कितना रहता है, जनवरी जो कि ठंडा महीना होता है उस वक्त कितना टेम्परेचर रहता है, और यहाँ पे कुछ मेन पॉइंट्स जैसे कि ट्रॉपिकल में एवरेज टेम्परेचर रहता है 24 डिग्री सेल्सियस, सब ट्रॉपिकल में 17 से 24 के बीच में, टेम्परेट में 7 से 17 के बीच में, एल्पाइन में 7 से नीचे। ठीक है, तो यहाँ पे ये बता रखा है इन तीनों फॉरेस्ट एरियाज के बारे में। आगे आता है फोटो पीरियड। जो ड्यूरेशन ऑफ सनलाइट होती है उसको फोटो पीरियड कहा जाता है, कितने समय तक सूरज की धूप आती है उस एरिया में। अलग-अलग एरियाज में जो variation of duration of sunlight है वो अलग-अलग है। अलग-अलग लैटिट्यूड्स में, एल्टीट्यूड्स में, सीजन्स में, डे ड्यूरेशंस में अलग-अलग होता है। Due to longer duration of sunlight trees grow faster in summer. क्योंकि समर्स में सनलाइट ज़्यादा टाइम तक आती है इसीलिए समर्स में ट्रीज की ग्रोथ ज़्यादा फास्ट होती है। आगे इसने हमसे क्वेश्चन पुट किया है कि हिमालय की सदर्न स्लोप्स में थिक वेजिटेशन कवर पाया जाता है जबकि नॉर्दर्न स्लोप्स में ऐसा नहीं होता। साउथ वेस्ट मानसून्स की वजह से इंडिया के ज़्यादातर इलाकों में बारिश होती है, इसलिए सदर्न स्लोप्स ऑफ हिमालयाज में बारिशें ज़्यादा होती हैं, तो ये कारण है। दूसरा, जो नॉर्दर्न स्लोप्स हैं हिमालयाज की, वहाँ पे हाई लॉफ्टी माउंटेन्स हैं, वहाँ का एल्टीट्यूड ज़्यादा है, इसलिए वहाँ वेजिटेशन को कम सपोर्ट करती हैं। आगे आता है प्रेसिपिटेशन के बारे में। इंडिया में जितना भी रेनफॉल होता है वो ज़्यादातर एडवांसिंग साउथ वेस्ट मानसून जो कि जून से सितंबर के बीच में होता है, या रिट्रीटिंग नॉर्थ ईस्ट मानसून की वजह से आता है। जहां जिन इलाकों में बारिश ज़्यादा हैवी होती है वहां पे वेजिटेशन भी ज़्यादा गहरी मिलती है। ठीक है, लेस रेनफॉल वाले एरियाज में बारिश भी कम होती है और वेजिटेशन भी कम मिलती है। आगे इसने क्वेश्चन पुटअप किया है कि western slopes of Western Ghats में थिक फॉरेस्ट हैं, ईस्टर्न स्लोप्स में नहीं है। तो इसका आंसर आएगा जो वेस्टर्न स्लोप्स हैं वेस्टर्न घाट्स की, वो विंडवर्ड साइड की तरफ है। विंडवर्ड साइड किसको कहा जाता है? फॉर एग्जांपल ये एक माउंटेन है, यहाँ से मॉइस्चर लेडन विंड्स आ रही हैं सपोज इस तरफ से, ठीक है, ऐस, ऐसी हवाएं चल रही हैं जिनके अंदर मॉइस्चर है, तो ये जो माउंटेन है ये इसको ब्लॉक करेगा, ब्लॉक करेगा तो यहाँ पे इस एरिया में बारिश होगी, इस एरिया में बारिश होगी और इसको कहा जाएगा windward side of the mountain. और जब ये हवाएं उस तरफ जाएंगी तो ये ज़्यादातर अपना मॉइस्चर झाड़ चुकी होंगी, इनके अंदर मॉइस्चर का कंटेंट काफ़ी कम रह चुका होगा, तो ये जो लीवर्ड साइड है, इस तरफ वाली जो साइड है माउंटेन की, यहाँ पे बारिशें बहुत कम होंगी, इसलिए इसको कहा जाता है लीवर्ड साइड। यही कारण है कि जो वेस्टर्न स्लोप्स हैं वेस्टर्न घाट्स की, वहाँ पे भारी बारिश होती है, जबकि ईस्टर्न स्लोप्स में उतनी भारी नहीं होती है।
आगे क्वेश्चन आता है कि फॉरेस्ट क्यों इतने इंपॉर्टेंट है ह्यूमन बींग्स के लिए। बहुत सारी चीज़ें हैं। फॉरेस्ट रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं, क्वालिटी ऑफ एनवायरनमेंट को बनाए रखते हैं, लोकल क्लाइमेट को मॉडिफाई करते हैं, सॉइल इरोजन को कंट्रोल करते हैं, रेगुलेट स्ट्रीम फ्लो, वाटर के फ्लो को, स्ट्रीम के फ्लो को, कोई भी पानी की धाराएँ बह रही हैं उनको कंट्रोल करते हैं, ठीक है, अंडरग्राउंड वाटर रिचार्ज में हेल्प करते हैं, इंडस्ट्रीज़ में बहुत से रॉ मटेरियल्स फॉरेस्ट से मिलते हैं, बहुत से लोगों को रोजगार प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ के लिए, मनोरंजन के लिए भी हम ऐसी जगहों पे जाना पसंद करते हैं जहाँ पे पहाड़ वगैरह हों, हरियाली वगैरह हो, फॉरेस्ट वगैरह अच्छे हों। वो विंड फोर्स को कंट्रोल करते हैं, टेम्परेचर को बनाए रखते हैं सही रेंज में, और बारिश भी उन्हीं की वजह से आती है, वाटर साइकिल को भी मेंटेन करने में हेल्प करते हैं वो। वो सॉइल को ह्यूमस प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, मरने के बाद डिकम्पोज होके, Wildlife को रहने की जगह प्रोवाइड करते हैं। इंडिया की जो NATURAL VEGETATION है उसमें बहुत सारे बदलाव आए हैं कई फैक्टर्स की वजह से, जैसे कि कल्टीवेटेड लैंड, एग्रीकल्चर लैंड को बढ़ाने के लिए, एरिया अंडर कल्टीवेशन को बढ़ाने के लिए जंगलों को काटा जा रहा है, इंडस्ट्रीज़ की डेवलपमेंट के लिए, माइनिंग एक्टिविटीज़ के लिए, अर्बनाइजेशन के लिए और जानवरों को चराने के लिए फॉर वेजिटेशन का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो NATURAL VEGETATION पे बहुत सारे इल इफेक्ट्स आ रहे हैं। जो इंडिया का वेजिटेशन कवर है ज़्यादातर हिस्सों में अब वो नेचुरल नहीं रह गया है, वहाँ पे ह्यूमन इंटरवेंशन होने लगी है, इंसानी दखल होने लगा है वहाँ पे। सिर्फ कुछ ऐसे एरियाज हैं जो इनएक्सेसिबल हैं इंडियंस मतलब ह्यूमंस के लिए, वहाँ पे जाना इतना आसान नहीं है, जैसे कि हिमालयाज के जो इनर एरियाज हैं, सेंट्रल इंडिया के जो हिली रीजन्स हैं, जो मरुस्थली यानी डेजर्ट एरियाज हैं, ठीक है, यहाँ की जो वेजिटेशन है वो ह्यूमन ऑक्यूपेंसी से बची हुई है, ह्यूमन इंटरवेंशन से बची हुई है। तो इन एरियाज में तो NATURAL VEGETATION अनटच्ड मिल जाती है, लेकिन बाकी एरियाज में ह्यूमन इंटरवेंशन की वजह से Wildlife का, वेजिटेशन का नुकसान हो रहा है। आगे यहाँ पे देखिए do you know में बताया गया है, अ, state of forest report, India state of forest report 2019 के अकॉर्डिंग इंडिया का जो फॉरेस्ट कवर है वो 21.67% है। यहाँ एक आपको ग्राफ दिया गया है, यहाँ पे परसेंटेज के टर्म्स में, परसेंटेज ऑफ एरिया के टर्म्स में बताया गया कि कौन से स्टेट में कितना परसेंट फॉरेस्ट कवर है। तो देखा जाए तो मिजोरम में, ठीक है, स्टेट जियोग्राफिकल एरिया के अकॉर्डिंग देखा जाए, परसेंटेज के अकॉर्डिंग देखा जाए तो मिजोरम वो स्टेट है जिसमें हाईएस्ट फॉरेस्ट कवर है इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज, ठीक है। और लक्षद्वीप सेकंड नंबर पे आता है, अंडमान निकोबार आइलैंड्स थर्ड पे आता है और फोर्थ पे आता है हमारा अरुणाचल प्रदेश। और सबसे कम forest cover in terms of state geographical area percentage की बात की जाए तो पंजाब में आता है। एक बात और मैं आपको बता दूँ, अगर पूरे इंडिया में से कंपेयर किया जाए कि किस एरिया में सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट पाए जाते हैं तो वो आंसर आएगा मध्य प्रदेश में, ठीक है। आगे आता है टाइप्स ऑफ Vegetation. इंडिया में अलग-अलग तरह के फॉरेस्ट और Vegetation पाई जाती है। पांच तरह की हैं मेनली जो आपको डिस्कस करनी है। Tropical evergreen, tropical deciduous, tropical thorn forest and scrubs, mountain forest और मैंग्रोव फॉरेस्ट। इन सब के कौन-कौन से पेड़ पाए जाते हैं, क्लाइमेट कैसा होता है यहाँ पे, किस किस तरह के एनिमल्स पाए जाते हैं, रेनफॉल पैटर्न्स क्या हैं यहाँ के, इन सब के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। और मैं आपको सलाह दूंगा कि आप इसके नोट्स ज़रूर बना लें। इसके अलावा बच्चों, अगर आप अपने क्लास के बाकी सब्जेक्ट्स की या एसएसटी की बाकी चैप्टर्स के एक्सप्लेनेशंस ढूंढ रहे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को एक बार ज़रूर से ज़रूर चेक कर लें। वहाँ आपको अपनी क्लास के अलग-अलग सब्जेक्ट्स के चैप्टर एक्सप्लेनेशंस का प्लेलिस्ट लिंक मिलेगा, तो उन लिंक्स को एक बार ज़रूर गो थ्रू करें। तो चलिए करते हैं पहला टॉपिक हमारा, that is tropical evergreen forest. Tropical evergreen forest जो हैं हैवी रेनफॉल वाले एरियाज होते हैं, जैसे जैसे कि western Ghats, Lakshadweep, Andaman Nicobar islands, parts of Assam, Tamil Nadu, यहाँ पे भारी बारिश होती है। जिन्हें इन एरियाज में 200 सेंटीमीटर ऑफ रेनफॉल से ज़्यादा होता है एनुअली। शॉर्ट ड्राई सीजन होता है, ड्राई सीजन आता है लेकिन काफ़ी छोटा होता है। यहाँ के पेड़ 60 मीटर या उससे ऊंची हाइट तक भी जा सकते हैं। ये जो रीजन है ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, ये गर्म रहता है और वेट रहता है। दोनों ही चीज़ें प्लांट ग्रोथ के लिए अच्छी होती हैं। यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग तरह के प्लांट्स और एनिमल्स पाए जाते हैं। ट्रीज, श्रब्स, क्रीपर्स, क्रीपर्स जो रेंगने वाले प्लांट्स होते हैं वो पाए जाते हैं यहाँ पे। मल्टी लेयर्ड स्ट्रक्चर होता है इनका, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे पहले लेयर में छोटे प्लांट्स हैं, उसके बाद श्रब्स की लेयर है, उसके बाद 5 मीटर्स वाली ट्रीज की लेयर है, उसके बाद यंग ट्रीज की लेयर है, उसके बाद कैनोपी, कैनोपी होता है जो ऊपर छतरी सी बन जाती है ना पेड़ों की वजह से, जंगल के ऊपर पेड़ों की वजह से एक छतरी सी बन जाती है जिसकी वजह से सनलाइट, अ, जो है फॉरेस्ट फ्लोर के ऊपर प्रॉपरली नहीं आ पाई, आ पाती, उसको कैनोपी कहा जाता है। तो मल्टी लेयर्ड स्ट्रक्चर होता है एवरग्रीन फॉरेस्ट का। ये सारे साल हरे नज़र आते हैं। यहाँ देखिए इस, अ, में इस यहाँ जो ये मैप आपको दिया गया है, इस मैप में आपको इंडिया के कौन से हिस्सों में कौन से फॉरेस्ट पाए जाते हैं वो बताया गया है। अगर हम बात करें ट्रॉपिकल एवरग्रीन की तो देखिए कहाँ कहाँ ट्रॉपिकल एवरग्रीन जो डार्क ग्रीन कलर है वो कहाँ कहाँ पाया जा रहा है। ट्रॉपिकल डेसिडियस का ये वाला एरिया जो ये वाला जो एरिया है ये ट्रॉपिकल डेसिडियस का एरिया है। अगर माउंटेन फॉरेस्ट की बात करें तो जाहिर सी बात है माउंटेनियस एरियाज में, अरुणाचल प्रदेश में, सिक्किम में, जम्मू कश्मीर में, इन एरियाज में पाए जाते हैं माउंटेन फॉरेस्ट। मैंग्रोव फॉरेस्ट यहाँ पाए जाते हैं, देखिए मैंग्रोव फॉरेस्ट, ये तीन पैचेस हैं मैंग्रोव फॉरेस्ट के। डेल्टाइक एरियाज में पाए जाते हैं mangrove forest. Tropical thorn forest दिखा रखा है, देखिए ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट ज़्यादातर डेजर्ट एरियाज में मिलते हैं, ठीक है। तो ये मैप वर्क भी बड़ा ज़रूरी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे आता है कुछ कमर्शियल इंपॉर्टेंट प्लांट्स जो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं वो है एबनी, महोगनी, रोजवुड, रबर और सिंचोना। जो एनिमल्स पाए जाते हैं वो है elephant, monkey, lemur, deer, one horn rhinos भी पाए जाते हैं आसाम और वेस्ट बंगाल में। इसके अलावा कई तरह के animals, birds, bats, sloth, sloth bear होता है एक तरह का, काफ़ी स्लो होता है, स्कॉर्पियन, स्नेल्स भी इन जंगलों में पाए जाते हैं।
दूसरे टाइप आते हैं that is tropical deciduous forest. Tropical deciduous काफ़ी वाइड स्प्रेड है, इंडिया के अलग अलग हिस्सों में पाए जाते हैं। इनको मानसून फॉरेस्ट भी कहा जाता है, ठीक है, नोट करें इस बात को। 200 से 70 सेंटीमीटर के बीच में इनमें रेनफॉल होता है। ये जो ट्रीज होते हैं ये अपनी लीव्स शेड करते हैं पर्टिकुलर सीजन में। एवरग्रीन प्लांट्स ऐसा नहीं करते। एवरग्रीन फॉरेस्ट में पाए जाने वाले ट्रीज अपनी लीव्स शेड नहीं करते। डेसिडियस फॉरेस्ट में पाए जाने वाले ट्रीज ऑटम सीजन में या किसी पर्टिकुलर सीजन में अपनी लीव्स शेड कर देते हैं, ठीक है। ड्राई समर में जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो छः से आठ हफ्तों के लिए, डेढ़ से दो महीनों के लिए ये अपनी लीव्स शेड कर देते हैं मॉइस्चर बचाने के लिए। वाटर अवेलेबिलिटी के अकॉर्डिंग डेसिडियस फॉरेस्ट को दो सब कैटेगरीज में डिवाइड किया गया, मॉइस्ट डेसिडियस और ड्राई डेसिडियस। जो मॉइस्ट डेसिडियस है इन फॉरेस्ट में 200 से 100 सेंटीमीटर के बीच में रेनफॉल होता है। ये जो फॉरेस्ट हैं ये इंडिया के ईस्टर्न पार्ट्स में, जैसे कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में, हिमालयन फुट हिल्स में, झारखंड, वेस्ट ओडिशा, छत्तीसगढ़ में और eastern slopes of Western Ghats में पाए जाते हैं। टीक इन फॉरेस्ट का सबसे फेमस प्लांट है। इसके अलावा यहाँ पे बैम्बू, साल, शीशम, सैंडलवुड, खेर, कुसुम, अर्जुन और मलबरी प्लांट्स भी उगते हैं जो कमर्शियली काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। जो ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट होते हैं उनमें 100 से 70 के बीच में रेनफॉल होता है। ये रेनियर पार्ट्स में पाए जाते हैं, पेनिनसुलर प्लेट्यू के, बिहार प्लेन्स में पाए जाते हैं, उत्तर प्रदेश के एरियाज में पाए जाते हैं। ओपन स्ट्रेचेज में, खुले में स्ट्रेचेज होती हैं इनकी। टीक, साल, पीपल, नीम इनमें इनके मेन प्लांट्स हैं। लेकिन इन ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट का बहुत सारा एरिया कल्टीवेशन के लिए या ग्रेजिंग के लिए क्लियर कर दिया गया है। इनमें mainly lion, tiger, pig, deer, elephant जैसे एनिमल्स पाए जाते हैं। बहुत से तरह के बर्ड्स, लिजर्ड, स्नेक्स और टॉर्टोइसेस भी इन फॉरेस्ट में देखने को मिलते हैं। तीसरा टाइप आता है आपका थोन फॉरेस्ट, यानी कांटेदार झाड़ियां, कांटेदार प्लांट्स मिलते हैं जिन इलाकों में, ठीक है। 70 सेंटीमीटर से कम रेनफॉल वाले एरियाज में थोन फॉरेस्ट और स्क्रब्स उगते हैं। यहाँ के जो पे जो Vegetation होती है उस पर कांटे होते हैं, झाड़ियाँ ज़्यादा होती हैं, ठीक है। ये Vegetation मेनली इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट्स में, यानी जहाँ पे डेजर्ट एरिया वहाँ पे पाई जाती है। Semi arid areas of Gujarat, semi arid यानी यहाँ पे छोटी थोड़ी बहुत बारिश होती है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश और हरियाणा में कुछ एरियाज में पाए जाते हैं। अकेकियाज, पाम्स, यूफोरबाइस, कैक्टस ये मेन प्लांट स्पीसीज हैं यहाँ पाई जाने वाली। इन प्लांट्स के जो रूट्स होती हैं वो काफ़ी लॉन्ग एंड पेनाट्रेटिंग होती है, क्योंकि पानी सतह के काफ़ी नीचे होता है, काफ़ी अंदर जाना पड़ता है, इसलिए इनकी लॉन्ग डीप पेनाट्रेटिंग रूट्स होती हैं जो ज़मीन के निचले हिस्सों से भी पानी को सक कर सकती हैं, ठीक है। जो स्टेम्स होते हैं वो सक्यूलेंट जूसी स्टेम होता है, पानी को कंजर्व करके रखता है स्टेम, ताकि अगर ज़रूरत पड़ने पे टाइम ना मिले तो पानी ना मिले तो स्टेम के अंदर के पानी को यूज़ किया जा सके।
लीव्स जो होती हैं इन प्लांट्स की वो मोस्टली थिक होती हैं, उनके ऊपर एक वैक्सी लेयर होती है वाटर लॉस को बचा, बचाने के लिए, ठीक है। और काफ़ी छोटी लीव्स होती हैं क्योंकि लीव्स से ट्रांसपीरेशन होकर पानी लॉस होता है, तो छोटी लीव्स का मतलब कम वाटर लॉस, ठीक है। इन फॉरेस्ट में मेनली थॉर्न फॉरेस्ट, कांटेदार झाड़ियाँ, कांटेदार प्लांट्स पाए जाते हैं। इन फॉरेस्ट में rats, mice, rabbits, fox, wolf, tiger, lion, wild ass, horses और कैमल्स भी देखने को मिलते हैं। बात करते हैं माउंटेन फॉरेस्ट की, माउंटेनियर एरियाज में पाए जाते हैं। The decrease in temperature with increasing altitude leads to corresponding change in natural vegetation. ये क्या कहना चाहता है, जैसे जैसे हम पहाड़ों में और ऊपर जाते रहते हैं टेम्परेचर कम होता रहता है और फॉरेस्ट कवर भी कम होता रहता है, यानी हाई एल्टीट्यूड पर जैसे हम जाते रहेंगे फॉरेस्ट कवर उतना ही कम होता रहेगा। जैसे कि ट्रॉपिकल से टुंड्रा जब हम पढ़ते हैं, ट्रॉपिकल एरिया से टुंड्रा रीजन में पढ़ते हैं, तो जो चेंजेस तब आते हैं वही चेंजेस माउंटेन फॉरेस्ट में देखने को मिलते हैं जब हम हाइट पे चढ़ते जाते हैं तब। जो wet temperate type of forest हैं वो 100 से 200 मीटर्स की हाइट पे मिलते हैं, ठीक है, 100 से 200 मीटर की हाइट पे वेट टेम्परेट फॉरेस्ट मिलते हैं। Evergreen board broad leaves tree, चौड़ी पत्ती वाले एवरग्रीन प्लांट्स पाए जाते हैं जैसे कि ओक और चेस्टनट इन एरियाज में। 1500 से 3000 मीटर्स की बात करें तो यहाँ पे टेम्परेट फॉरेस्ट पाए जाते हैं जिनमें मेनली कोनीफरस ट्रीज पाए जाते हैं जैसे कि पाइन, देवदार, सिल्वर फर, स्प्रूस, सिदार, ये सब पाए जाते हैं 1500 से 3000 मीटर्स के आसपास। ये जो फॉरेस्ट हैं ये हिमालयाज की सदर्न स्लोप्स में पाए जाते हैं, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में या सदर्न इंडिया में जो हाई एल्टीट्यूड्स हैं वहाँ पे मिल जाते हैं ये। इससे भी ऊपर अगर हम जाते हैं तो टेम्परेट ग्रासलैंड्स मिलती हैं हम, हमें 3000 मीटर से ऊपर हम जाते हैं। हाई एल्टीट्यूड्स पे जहाँ 3600 से ऊपर जाते हैं, और भी ज़्यादा हाई एल्टीट्यूड पे जाते हैं, तो टेम्परेट फॉरेस्ट और ग्रासलैंड्स जो हैं वो नहीं मिलती, एल्पाइन Vegetation मिलती हैं। Silver fir, junipers, pine, birches, ये ट्रीज पाए जाते हैं एल्पाइन Vegetation में, काफ़ी ऊपर जाते हैं जब हम, ठीक है। अ, अब ये जो एरिया है ये स्नो लाइन वाला एरिया, यानी यहाँ पे बारिश की जगह स्नोफॉल होता है। Shrubs, scrubs, they merge into alpine grasslands. Shrubs और स्क्रब्स जो हैं उनकी जगह अब ले लेती है एल्पाइन ग्रासलैंड्स ले लेती हैं, ठीक है। इनका यूज किया जाता है, they are used extensively for grazing by nomadic tribes. Nomadic tribes होती हैं जो बंजारा प्रजातियां होती हैं, जो एक जगह से दूसरी जगह पे घूमती रहती हैं, जिनका कोई सेटल्ड घर नहीं होता, वो यहाँ पे अक्सर वो करते हैं, अपने जानवर चराते हैं इन इलाकों में। गुज्जर और बकरवाल्स इसका एग्जाम्पल है। हायर एल्टीट्यूड्स में मोसिस और लाइकेन्स भी मिलते हैं टुंड्रा Vegetation में, ठीक है। टुंड्रा यानी जो एल्पाइन Vegetation में काफ़ी अपर एरियाज में काफ़ी ज़्यादा हाइट्स पे जो Vegetation होती है। जो कॉमन एनिमल्स मिलते हैं वो है Kashmiri stag, spotted deer, wild sheep, jack rabbit, Tibetan antelope, yak, snow leopard, squirrels, shaggy horn, wild ibex, bear and rare red panda, sheep and goat with thick hair. ये सब एनिमल्स वहाँ पे पाए जाते हैं। बात करते हैं मैंग्रोव फॉरेस्ट की।
मैंग्रोव फॉरेस्ट को टाइडल फॉरेस्ट कहा जा सकता है क्योंकि जहाँ पे टाइड्स आती हैं वहाँ पे ये फॉरेस्ट पाए जाते हैं। ठीक है, मड एंड स्टिल्ट, यहाँ पे मतलब मड यानी गीली मिट्टी, दलदली जमीन होती है एक तरह की यहाँ की। कोस्टल एरियाज में पाए जाते हैं प्लांट्स या डेल्टाज में पाए जाते हैं। डेंस मैंग्रोव फॉरेस्ट जो हैं वो ऐसे प्लांट्स इन एरियाज में पाए जाते हैं जहाँ की प्लांट के जो रूट्स होते हैं वो पानी में सबमर्ज रहती हैं। बाकी फॉरेस्ट जो हैं, इनके अलावा जो फॉरेस्ट है, माउंटेन के अलावा, मैंग्रोव के अलावा जो फॉरेस्ट हैं, अगर उन ट्रीज़ को पानी में सबमर्ज कर दिया जाए रूट्स को, तो वो ज़िंदा नहीं रह पाएँगे। लेकिन ये मैंग्रोव फॉरेस्ट के जो ट्रीज़ होते हैं ये वाटर लॉगिंग को बर्दाश्त कर सकते हैं, अपने आप को उन्होंने उसी कंडीशन के हिसाब से अडेप्ट कर लिया है। गंगा, महानदी, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी के डेल्टा एरियाज में, गंगा ब्रह्मपुत्रा डेल्टा पे सुंदरी ट्रीज पाए जाते हैं, मैंग्रोव फॉरेस्ट पाए जाते हैं इन सारे डेल्टाज में। यहाँ के जो फॉरेस्ट होते हैं यहाँ पे हार्ड टिम्बर, हार्ड लकड़ी मिलती है यहाँ के ट्रीज से। पाम, कोकोनट, केवड़ा, अगर यहाँ पे पाए जाने वाले कुछ फेमस प्लांट्स हैं। रॉयल बंगाल टाइगर भी फेमस एनिमल है मैंग्रोव फॉरेस्ट में पाए जाने वाला। इसके अलावा यहाँ टर्टल्स, क्रोकोडाइल्स, घड़ियाल्स और स्नेक्स भी पाए जाते हैं। आगे आता है आपका यहाँ पे नोट में कुछ मेडिसिनल प्लांट्स बता रखे हैं, जैसे सर्पगंधा, जामुन, अर्जुन, बबूल, नीम, तुलसी, कचनार, और इनकी जो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज हैं वो भी बता रखी हैं। ठीक है, तो बात कर रहे थे हम इन्हीं की मैंग्रोव फॉरेस्ट की। अलग अलग तरह के डेयर और कई तरह के एनिमल्स यहाँ पाए जाते हैं, कई तरह के मंकीज भी मैंग्रोव में। अच्छा, ये Wildlife का पार्ट है स्टूडेंट्स, Wildlife शुरू करते हैं। देखिए Wildlife, जैसे कि इंडिया में प्लांट्स हैं वैसे ही इंडिया में फौना यानी एनिमल्स भी कई तरह के हैं। नाइन्टी थाउजेंड अलग अलग तरह की एनिमल स्पीसीज इंडिया में पाई जाती हैं। टू थाउजेंड तरह की बर्ड्स जो कि वर्ल्ड का थर्टीन परसेंट है। Two five four six, two thousand five hundred forty six types of fish जो कि वर्ल्ड का ट्वेल्व परसेंट स्टॉक है। और five to eight percent amphibians, reptiles और मैमल्स इंडिया में पाए जाते हैं। यानी इंडिया काफ़ी रिच है in terms of wildlife. Elephants जो है वो सबसे मैजेस्टिक, सबसे रॉयल एनिमल है इंडिया का मैमल्स में से। एलिफेंट जो है असम, कर्नाटका और केरला के एरियाज में, वेट एरियाज में पाए जाते हैं। एक सींग वाला राइनो, वन हॉर्न राइनोसेरोस भी एक ऐसा एनिमल है जो काफ़ी फेमस है, जो स्वैम्पी और मार्शी दलदली इलाकों में पाया जाता है असम और वेस्ट बंगाल में। जो एरिड एरियाज है, सूखे एरियाज है, रैन ऑफ कच्छ या थार डेजर्ट के, वहाँ पे वाइल्ड एस, जंगली गधा और कैमल्स वगैरह पाए जाते हैं। इंडियन बाइसन, नील गाय जिसको ब्लू बिल कहा जाता है, चौसिंघा, गजेल, ठीक है, और कई तरह के डियर, कई तरह के मंकीज भी इंडिया के अलग अलग हिस्सों में पाए जाते हैं। इंडिया ने 1972 में Wildlife प्रोटेक्शन एक्ट पास किया था इंडिया के एंडेंजर्ड एनिमल्स को बचाने के लिए।
इंडिया जो, इंडिया अकेला ऐसा कंट्री है पूरे वर्ल्ड में जहाँ टाइगर्स और लॉयंस दोनों मिलते हैं। गिर फॉरेस्ट गुजरात में लॉयंस के लिए फेमस है ये। टाइगर्स कहाँ पर मिलते हैं? मध्य प्रदेश के जंगलों में, वेस्ट बंगाल के सुंदरबंस में, हिमालयन एरियाज में। इसके अलावा इंडिया के अलग अलग इलाकों में लेपर्ड्स भी पाए जाते हैं। लेपर्ड्स भी एक कैट फैमिली का ही, ये लॉयंस, टाइगर्स, लेपर्ड, जैगुआर्स, ये सब कैट फैमिली के जानवर हैं। तो ये भी कैट फैमिली का एक शिकारी जानवर है, ये भी पाया जाता है इंडिया में। यहाँ पे एक do you know दिया गया है, जो गिर फॉरेस्ट है इंडिया का, वो आखिरी नेचुरल हैबिटेट बचा है एशियाटिक लॉयंस के लिए। ठीक है, हिमालयाज में अगर हम बात करें तो हिमालयाज में भी कई कई तरह के कई तरह के एनिमल्स पाए जाते हैं जिन्होंने अपने आप को एक्सट्रीम कोल्ड को, बहुत ज़्यादा सर्दी के अकॉर्डिंग खुद को एडजस्ट कर लिया है। लद्दाख के जमा देने वाले हाई एल्टीट्यूड्स में याक पाया जाता है, जो कि एक shaggy horned wild ox weighing एक टन का, मतलब शैगी सा दिखने वाला काफ़ी भारी सा ऑक्स है। इसके अलावा टिबेटन एंटीलॉप मिलता है यहाँ पे, भरल ब्लू शीप मिलती है, वाइल्ड शीप मिलती है, कियांग जो कि टिबेटन वाइल्ड एस होता है वो भी हिमालयन एरियाज में मिलता है। इसके अलावा इबेक्स, बेयर, स्नो लेपर्ड और रेयर रेड पैंडा भी कुछ पॉकेट्स में हिमालयाज में पाया जाता है। रेड पैंडा काफ़ी कम देखने को मिलता है। जो रिवर्स, लेक्स और कोस्टल एरियाज हैं यहाँ पे टर्टल्स, क्रोकोडाइल्स और घड़ियाल्स देखने को मिलते हैं। ठीक है, आ, आगे देखिए इसने क्या कहा है। यहाँ पे इसने एक मैप दिया। इस मैप में इंडिया के अलग-अलग इलाकों में बनाए गए Wildlife sanctuaries, bird sanctuaries और नेशनल पार्क्स दिखाए गए हैं। ये Wildlife sanctuaries, bird sanctuaries और नेशनल पार्क्स ये प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं जो सरकार द्वारा डिक्लेयर किए जाते हैं। ये एरियाज डिक्लेयर इसलिए किया, किए जाते हैं क्योंकि इन एरियाज में जैसे फैक्ट्रीज लगाना, ह्यूमन इंटरवेंशन या तो अलाउड ही नहीं होता या कुछ कुछ लेवल तक अलाउड होता है। तो ये वाइल्ड लाइफ यानी प्लांट्स, एनिमल्स, Vegetation को प्रोटेक्ट करने के लिए इन एरियाज को प्रोटेक्टेड एरियाज डिक्लेयर कर दिया जाता है। National parks, biosphere reserves, bird sanctuaries, wildlife sanctuaries इसके एग्जाम्पल्स हैं। ठीक है, यहाँ पे दिखा रखा है मैप में अलग-अलग एरियाज में जो Wildlife sanctuaries, bird sanctuaries और नेशनल पार्क्स पाए जाते हैं। आगे देखिए, the latter is only representative of variety of crocodile found in the world today. ठीक है, घड़ियाल्स के बारे में बात कर रहा है ये। जो बर्ड लाइफ है इंडिया की वो भी काफ़ी कलरफुल है। इंडिया में peacocks, pheasants, ducks, parakeets, cranes और पीजन्स पाए जाते हैं। ठीक है, जो इंडिया के अलग-अलग फॉरेस्ट और वेटलैंड्स में देखने को मिलते हैं। हमने हमारी जो क्रॉप्स हम उगाते हैं अलग-अलग सीजन्स में, ठीक है, वो हमारे बायोडाइवर्स एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग सेलेक्ट की हैं हमने। From the reserve of edible plants, कई तरह के एडिबल प्लांट्स भी हम उगाते हैं। We also experimented and selected many medicinal plants. India के अलग-अलग एरियाज में कई तरह के मेडिसिनल प्लांट्स होते हैं जिनके बारे में हमें जानकारी है, ठीक है, और उनका हम फ़ायदा उठाते हैं, उनका हम फ़ायदा लेते हैं, उनको उगाते भी हैं। इसके अलावा the animals were selected from a large stock provided by natural as milch animals. इसके अलावा milk giving animals, milch animals कौन से होते हैं जिनसे हम दूध लेते हैं, वो भी एनिमल्स हम हमने सेलेक्ट किए हैं, उनको हम रियर करते हैं, पालते हैं, ठीक है, एनिमल हस्बेंड्री करते हैं उनकी हेल्प से हम। इसके अलावा जो ये मिल्च एनिमल्स होते हैं, इनसे हम ड्रॉट पावर भी लेते हैं। ड्रॉट का मतलब इनसे हम बोझा भी उठवाते हैं, ठीक है। जैसे कि जो बुल्लोक कार्ट होता है उसको बुलोक्स की हेल्प से चलवाया जाता है, तो ड्रॉट भी करवाते हैं हम इनसे। ट्रांसपोर्टेशन में भी हेल्प लेते हैं, मीट भी लेते हैं इनसे, एग्स भी लेते हैं। फिश से हमें न्यूट्रिशन वाला प्रोटीन रिच फूड मिलता है। बहुत सारे जो इंसेक्ट्स हैं वो पोलिनेशन में हेल्प करते हैं, ठीक है। Biological control and fruit trees and exerting biological control on such insects is harmful. अगर हम इनके ऊपर कंट्रोल करना शुरू कर दें, ज़्यादा इंटरवीन करना शुरू कर दें, तो वो हार्मफुल होगा इकोलॉजिकल बैलेंस के लिए। हर एक स्पीसीज़ का अपना एक रोल होता है जो वो इस नेचर में प्ले करती है, इसीलिए हर स्पीसीज़ को कंजर्व करना हमारी जिम्मेदारी है और ज़रूरी भी है। जैसा कि पहले बताया गया है, ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन की वजह से ह्यूमन बींग्स ने काफ़ी एक्सप्लॉयटेशन करना शुरू कर दिया प्लांट्स और एनिमल्स का इकोसिस्टम का। इकोसिस्टम डिस्टर्ब हो गया है। लगभग थर्टीन हंड्रेड तरह के अलग-अलग प्लांट्स जो हैं वो एंडेंजर्ड हो गए हैं। अब एंडेंजर्ड का मतलब अगर सही कदम नहीं उठाए गए तो वो अब लुप्त हो जाएंगे, एक्सटिंक्ट हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। ट्वेंटी स्पीसीज जो है वो प्लांट्स की एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं, अब वो देखने को ही नहीं मिलते हमारी ह्यूमंस की एक्टिविटीज़ की वजह से। काफ़ी कम एनिमल स्पीसीज हैं, कुछ एनिमल स्पीसीज ऐसी भी हैं जो एंडेंजर्ड हैं और कुछ ऐसी भी हैं जो एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं लगातार हंटिंग की वजह से, इंटरवेंशन की वजह से, दखल अंदाजी की वजह से। जो मेन कॉज है इतने बड़े खतरे का वो है hunting by greeding greedy hunters. Animal के अलग-अलग पार्ट्स को बेचे जाते हैं, जैसे, अ, जो एलिफेंट का टस्क होता है, हाथी दांत होता है, वो काफ़ी महंगा होता है, ठीक है। कस्तूरी जो निकलती है हिरण से, डियर से, वो काफ़ी महंगी बिकती है, परफ्यूम्स वगैरह में काम आती है। तो ये जो ग्रीडी हंटर्स होते हैं जो एनिमल के पार्ट्स के लिए उनको मार डालते हैं। जैसे राइनोज जो हैं वो कम क्यों हुए थे, क्योंकि उनका जो सींग होता है वो काफ़ी वैल्यूएबल होता है, काफ़ी महंगा मिलता है, तो उसके सींग के लिए उनको मार दिया था हंटर्स ने, उनकी हंटिंग करनी शुरू कर दी थी। तो ये जो ग्रीडी हंटर्स हैं ये एक बहुत बड़ा कारण है लगातार एनिमल्स और प्लांट्स के ख़त्म होने का। इसके अलावा जो पोल्यूशन है, जो केमिकल और इंडस्ट्रियल वेस्ट की वजह से, एसिड डिपॉजिट्स की वजह से, ठीक है, बाहर से जो एलियन स्पीसीज, बाहर से जो स्पीसीज लाके इंडिया में इंट्रोड्यूस की गई हैं, उनको एलियन स्पीसीज कहा है इसने। और फॉरेस्ट की रेकलेस कटिंग, कल्टीवेशन करने के लिए, घर बनाने के लिए, ये सब भी रिस्पॉन्सिबल हैं इकोसिस्टम डिग्रेडेशन के लिए। फ्लोरा और फ्लोना को प्रोटेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट ने कई स्टेप्स लिए हैं, जैसे कि 18 बायोस्फीयर रिजर्व्स इंडिया के अलग-अलग हिस्सों में सेटअप किए गए हैं। इनमें से 10 कौन से हैं? Sundarbans, Nanda Devi, gulf of Mannar, Nilgiri, Nokrek, great Nicobar, Manas, Simlipal, Pachmarhi, Achanakmar, Amarkantak.
अचनकमर, अमरकंटक, ये भी world network of biosphere reserves में शामिल किए गए, यानी पूरे वर्ल्ड में रिकॉग्नाइज्ड हैं ये। यहाँ पे माइग्रेटरी बर्ड्स के बारे में एक टॉपिक दिया गया है। माइग्रेटरी बर्ड्स होते हैं जो जैसे एक पर्टिकुलर सीजन में इंडिया में आते हैं क्लाइमेट के अकॉर्डिंग, जब उनके नेटिव एरिया का जो क्लाइमेट है वो नहीं वो सहन कर पाते तो वो इंडिया के इलाकों में देखने को मिलते हैं। 18 बायोस्फीयर रिजर्व्स का यहाँ पे दे रखा है, आपको लिस्ट दे रखा है। फाइनेंशियल और टेक्निकल असिस्टेंस दी जाती है बहुत सारे बोटेनिकल गार्डन्स को। 1992 से इंडिया ने प्रोग्राम शुरू किया है। प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया है टाइगर को बचाने के लिए, राइनो शुरू किया गया है राइनो को बचाने के लिए। Project great Indian bustard use किया, भी शुरू किया गया है और बहुत सारे इको डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट सरकार ने शुरू किए हैं। 101 national parks, 553 wildlife sanctuaries और जूलॉजिकल गार्डन्स इंडिया के अलग अलग एरियाज में डिक्लेयर किए गए हैं इंडिया की डिप्लीट होती NATURAL VEGETATION और WILDLIFE को बचाने के लिए। ठीक है, तो नेचुरल इकोसिस्टम को बचाना हम सबका रिस्पॉन्सिबिलिटी है अगर हम जिंदा रहना चाहते हैं तो। और ये तभी पॉसिबल होगा अगर नेचुरल एनवायरनमेंट की जो डिग्रेडेशन हम कर रहे हैं, जो डिस्ट्रक्शन अगर हम कर रहे हैं तो वो रोकी जाए, तो ही ये सब पॉसिबल होगा। तो स्टूडेंट्स, यहाँ आपका चैप्टर कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपनी राय दीजिएगा। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। Thank you for being with us, thank you for supporting us, keep loving, keep supporting.